हाव रूफिक्स सैमसंग A20S कॉन्फरेंस कॉल नोट वर्किंग प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तो स्वागर आप सभी का तिकिराच यूटुब चैनल पर तो दोस्तो आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है सैमसंग के डिवाइस पे कॉन्फरेंस कॉल नोट वर्किंग प्रॉब्लम सॉल्फ कर सकते हैं तो दोस्तो यहाँ पे कॉन्फरेंस कॉल के रिलेटेट आपको काफी सारे चीज़े जानने को मिल जाएगा क्यों ऐसा प्रॉब्लम क्रेड होता है कैसे आपको फिक्स करना है कॉन्फरेंस कॉल कैसे चलते है कैसे काम करते है किस तरीके से आपको सेटिंग्स वगरा करना है ठीक है वीडियो को शुरू से लेके आन तक देखे आपका प्रॉब्लम ज़रू फिक्स हो जाएगा वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया आए तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकुन को क्लिक करें अगर आप आप आनलाइन पैसा कामाना चाते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा किसी भी प्रॉब्लेम के रिगार्णिंग पर आप हमें ट्विटर पर फॉलो करके मेसेज कर सकते हैं चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तो यहाँ पर आपको सबसे पहले करना क्या आए अगर कॉन्फरेंस कॉल काम नहीं करते हैं तो दोस्तों अगर आपका conference call में यहाँ पर problem आ रहा है तो आप सबसे पहले जाए अपने mobile के setting पर scroll down करके नीचे में आ जाए general management पर जाके आपको reset पर click करना है और reset network setting पर click करके reset setting पर click करना है और mobile password भर देना है ठीक है उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर bake करना है bake करने के बाद आपको जाना है apps पर and scroll down करते हुए आपको थोड़ा सा नीचे में जाके अपना जो यहाँ पर option phone service का तो उसको open करना है and then आपको storage पर click करना है clear data कर देना है clear data okay करने के बाद ही आपको bake करना है और permission पर जाना है सारे permissions को allow कीजिए permissions allow करने के बाद दोस्तों आप अपने device को restart करें ठीक है restart करें अपना connections के option पर जाए mobile network को 4G पर set कीजिएगा 4G पर set होना चाहिए आपका wall calls enable होना चाहिए ठीक है उसके बाद जाके आप video call प्लेस कीजिए problem fixed हो चुका होगा तो इस तरह किसे दोस्तों conference call not working problem fix कर सकते बाई इनी चांस अगर आपको इसके related कोई भी problem आते तो आप जाए दोस्तों आपने software update कर लिजिए ठीक है जैसी software update करेगा आपका सारे issues सारे problem solve हो जाएगा तो conference call करने के लिए दोस्तों आपको सबसे पहले तो यहाँ पर एक number को dial करना होता है ठीक है एक number को इस तरह के से दोस्तों यह चीज़ काम करते हैं तो एट कॉल कर दीजिए उसके बाद आपका conference call connect हो जाएगा एंडेन आप conference में बात कर सकते हैं ठीक है तो बस दोस्तों इतना solution में आपको आभी के लिए suggest करूंगा अगर कोई भी डिक्कते आते तो आप हमें WhatsApp पर contact कर सकते हैं WhatsApp नंबर स्क्रीन पर आपको दिखाई देगा ठीक है आज के लिए बस इतना ही टेंक्स वाचिंग